हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। और जैसा कि हम economy की लेक्चर सीरीज़ जो है वो यूपीएससी के लिए कर रहे हैं, तो उसी को आगे बढ़ाते हैं। कल हमने फिस्कल पॉलिसी जो है वो पूरा डिस्कस कर ली है और जो है आज की क्लास में हम क्या करने वाले हैं, आज की क्लास में हम बेसिकली क्या देखेंगे, balance of payment, balance of payment, ठीक है। और इसको देखेंगे, प्लस इससे जो रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको भी हमारे द्वारा जो है वो डिस्कस किया जाएगा, ठीक है। प्लस ये है कि इन सब चीज़ों को जो है वो किसी रफ कॉपी में जो है वो नोट डाउन करते रहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये होता है जब मैं कोई डायग्राम, कुछ फ्लो चार्ट वगैरह बनवाता हूँ तो वो जो है वो सिग्निफिकेंट हो जाता है आपके लिए, ताकि जब प्रीलिम्स का समय हो तो आप उस चीज़ को रिवाइज कर पाएँ। हमारी जो मोस्ट ऑफ द क्लासेस चल रही हैं अभी राइट नाउ प्रीलिम्स ओरिएंटेड है, ठीक है। बीच बीच में मेंस की चीज़ें भी करवा दी जा रही है, ठीक है। तो उन चीज़ों का आप ध्यान रखिए। सबसे पहले देखते हैं balance of payment जो है वो क्या होता है, ठीक है। और ये भी देखेंगे कि balance of payment जो है इससे रिलेटेड और क्या-क्या चीज़ें हैं जो आ सकती हैं और न्यूज़ में जो है वो क्या कर रहा है, ठीक है। अब इन सब चीज़ों को ज़्यादा समय ना लेते हुए डिस्कस करना शुरू करते हैं। क्या बोला मैंने, balance of payment. अब एक चीज़ देखिए सिंपल सी, balance of payment एक्चुअल में क्या है। इंडिया का जो बाकी देशों से व्यापार है, क्योंकि इंडियन economy जो है वो एक ओपन economy है, हमारा जो चीज़ें हैं वो फॉरेन के देशों में जाती हैं, फॉरेन की चीज़, देशों की चीज़ें हमारे इंडिया में भी आती हैं। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम। अब पहले जो है वो सिर्फ चीज़ें आया जाया करती थी एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन अब सर्विसेज भी जानी शुरू हो गई, लोग भी एक जगह से दूसरी जगह नौकरी करने के लिए जाते हैं और वहाँ से भी फॉरेन से लोग जो है वो यहाँ आते हैं। प्लस और क्या होता है, और होती है इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट भी किसी और देश से हमारे देश में आती है और हमारे देश से जैसे कि रिलायंस है वो बाहर किसी फॉरेन देश में भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट कर रखी होगी। Clear on this. और क्या चीज़ें हैं, और चीज़ें हैं जैसे कि ट्रांसफ़र्स, जैसे कि इनकम फ्रॉम अब्रॉड, जो व्यक्ति आपके घर में बाहर रहता है, फॉरेन में रहता है, फॉरेन से जो वो पैसा भेज रहा है वो भी तो एक उसमें आ गया। तो कोई भी ऐसी बैलेंस शीट जो कि सरकार रिलीज़ करे जिसमें सारा जो है वो डिटेल एनालिसिस इस चीज़ का किया हो कि कौन सी चीज़ें हमारे देश से एक्सपोर्ट और कौन सी चीज़ें हमारे देश में इंपोर्ट हुई, भले ही वो आप गुड्स को ले लो, भले ही आप वो सर्विसेज को ले लो, ठीक है, किसी भी चीज़ को ले लो, तो उन सबको balance of payment के नाम से बुलाया जाता है। Hope so balance of payment की डेफिनेशन जो है वो आप सभी लोगों को क्लियर हो गई होगी। Clear on this. अब balance of payment में क्या-क्या आ सकता है इसको एक बार ध्यान से देख लेते हैं। पहली चीज़ सेकंड, थर्ड और फोर्थ। सबसे पहले जो balance of payment में आता है उसको बोलते हैं विजिबल्स। क्या बोलते हैं इसको? विजिबल्स। सेकंड नंबर पे जो आता है इनको बोलते हैं इनविजिबल्स। तीसरे नंबर पे जो आता है इसको बोलते हैं ट्रांसफर्स। और फोर्थ नंबर पे जो आता है वो होता है कैपिटल। ठीक है, तो अब तक हमने चार चीज़ों को देख लिया। पहले क्या है? विजिबल्स, इनविजिबल, ट्रांसफर और कैपिटल। Clear on this? अब एक चीज़ को देखिए, विजिबल्स में बेसिकली क्या चीज़ें आ जाएंगी? सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा? गुड्स। कोई भी सामान जो हमने इंडिया से फॉरेन में भेजा है और जो फॉरेन से इंडिया में आया है उसका जो पूरा डिटेल एनालिसिस होगा वो विजिबल्स में balance of payment के अकाउंट में जो है वो आ जाएगा। Clear on this? Visibles में कोई प्रॉब्लम? सेकंड जो है वो होता है ज़्यादातर सर्विसेज के केस में। एंड सर्विसेज के केस में ये होगा कि कोई भी ऐसी सर्विस जो यहाँ से बाहर प्रोवाइड की गई और उसके बदले में कुछ पैसा आया इंडिया में, या फिर हमने कोई सर्विस ली, माइक्रोसॉफ्ट की सर्विस ली जो कि यूएस बेस्ड कंपनी है, अब अगर उसकी हमने कोई सर्विस ली है, हम उसको बदले में क्या करेंगे? पेमेंट करेंगे, उसको जो है हम इंडिविजुअल्स के अकाउंट में जो है वो रख देते हैं। ठीक है, तो होप सो ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। और जो ट्रांसफ़र्स है, ठीक है, ट्रांसफ़र जो है इसको बेसिकली हम कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं? इसको बेसिकली तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है। पहली चीज़ होती है रेमिटेंसेस। क्या होती है? रेमिटेंसेस, वो पैसा जो फॉरेन से इंडिया में भेजा गया है हेल्प करने के मकसद से, और ये पैसा जो है वो किसी इंडिविजुअल ने भेजा है। ठीक है, मान लो मैं यहाँ पे रहता हूँ, मान लो मेरा कोई भाई है जो फॉरेन में रहता है, यूएस में रहता है मान लो। अब वो जो है अगर मुझे वो पैसा भेजे, मान लो उसने वन थाउजेंड डॉलर जो है वो मुझे भेज दिए, मान लो उसका जो है वो बर्थडे था और उसने बोला कि वन थाउजेंड डॉलर ये लो भैया आपके लिए, तो जो मेरे को वो पैसा आया है वो रेमिटेंसेज में जो है वो काउंट होगा और वो जो है वो ट्रांसफ़र वाले अकाउंट में आएगा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम आपको? Clear on this? Next, next जो है वो ये होता है net factor income from abroad, वो इनकम जो फॉरेन से हमारे देश में आई है। कौन सी इनकम? जो फॉरेन से हमारे देश में आई है, वो किस में होएगा? एनएफआईए में हो जाएगा। Clear on this? और कोई भी ऐसे ट्रांसफर जो वन सिंगल साइडेड पेमेंट है वो भी इसमें काउंट जो है वो हो जाएंगे।
Clear on this? कोई भी ऐसी चीज़ जो सिंगल साइडेड पेमेंट है वो भी इसमें काउंट हो जाएगा। Clear on this? यहाँ तक किसी को कुछ भी पूछना है तो वो पूछ सकता है मुझे, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आगे ये डिस्कस करते हैं कि सर कैपिटल अकाउंट जो है वो क्या होता है। क्या बोलेंगे हम लोग कि कैपिटल अकाउंट जो है वो क्या होता है। अब इस डायग्राम को ध्यान से देखिए, ये बात हमने कल भी डिस्कस की थी। कोई भी ऐसी चीज़ जो किनको मिला के बनी है, इन तीनों चीज़ों को जो मिला के बनी है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं, कौन सा अकाउंट है ये, इसको बोलते हैं करंट अकाउंट। इसको बोलते हैं कौन सा अकाउंट है ये, करंट अकाउंट। तो अभी आपको balance of payment के केस में करंट अकाउंट क्या होता है ये आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। किन चीज़ों से मिलके बना होता है, इन तीन चीज़ों से मिलके जो है वो करंट अकाउंट बना होता है। यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम? अब balance of payment जो है वो दो तरीके का हो सकता है, तीन भी हो सकता है, जैसे कि बजट था। एक होता है favourable balance of payment. Favourable balance of payment वो होता है जब हमारे number of export are greater than the number of imports. अगर हम बाहर वाले देशों से मंगवा कम रहे हैं लेकिन हम बाहर वाले देशों को सामान ज़्यादा भेज रहे हैं तो इसको बोलते हैं फेवरेबल balance of payment. अब आप पूछेंगे कि सर इसको फेवरेबल balance of payment क्यों बोलते हैं? क्योंकि एक सिंपल सी चीज़ देखिए, अगर हम ज़्यादा सामान जो है वो बाहर वाले देशों में ज़्यादा भेजते हैं, फॉरेन के देशों में हम ज़्यादा सामान भेजते हैं, इसका मीनिंग ये है कि उन देशों की इंडिया के ऊपर डिपेंडेंसी ज़्यादा है। अगर उनकी डिपेंडेंसी ज़्यादा तो इंडिया जो है वो ऊपर होगा उनसे, ठीक है, और उन उस बेसिस पे इंडिया जो है वो उनसे क्या लेगा, पेमेंट्स भी लेगा, पैसा भी लेगा जो बदले में चीज़ें भेज रहे हैं। तो इस तरीके से इसको जो है वो फेवरेबल balance of payment तब बोल देते हैं जब हम बाहर ज़्यादा भेजते हैं लेकिन मंगवाते कम हैं। जैसे कि चाइना के केस में, चाइना जो है वो एक्सपोर्ट ड्रिवन economy है, यानी कि उनकी economy में ज़्यादा चीज़ें जो है वो बाहर वाले देशों में भेजी जाती हैं, ठीक है। इंडिया के केस में ऐसा नहीं है, इंडिया का केस भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। और दूसरा जो है वो होता है अनफेवरेबल balance of payment. पहला कौन सा है, फेवरेबल balance of payment, दूसरा है unfavourable balance of payment. Unfavourable balance of payment के केस में क्या होगा, सोचिए। अनफेवरेबल balance of payment के केसेस में ये होगा कि हम इंपोर्ट ज़्यादा करेंगे लेकिन एक्सपोर्ट कम करते हैं। Clear on this? Unfavourable का समझ आ गया। प्लस एक चीज़ और है, अगर किसी को भी याद है हमारी जो फर्स्ट क्लास थी तो उसमें हमने एक फॉर्मूला देखा था, GDP is equals to C plus I plus G plus X minus M, यही फॉर्मूला देखा था हमने। अब इस फॉर्मूले में देखिए, एक्स माइनस एम जो है वो एक्चुअल में इससे इम्पैक्ट हो रहा है। अगर हम फेवरेबल balance of payment में हैं तो हमारा एक्स बहुत ज़्यादा होगा, और अगर हमारा एक्स ज़्यादा होगा तो उससे GDP ग्रोथ ज़्यादा होगी। यहाँ तक समझ आ गया सबको? और अगर हमारा इम्पोर्ट ज़्यादा होगा तो वो बल्कि इसकी फिगर से माइनस हो जाता है, और अगर वो माइनस होगा तो हमारी GDP की फिगर्स के भी इम्पैक्ट आएगा। इसी वजह से ये नाम दिया गया फेवरेबल अनफेवरेबल। यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। यहाँ तक क्लियर है आपको? ठीक है। अब नेक्स्ट अदर चीज़ों को भी डिस्कस करते हैं। अब जैसा कि मैंने यहाँ पे एक अकाउंट लिखा है जिसको लिखा है करंट अकाउंट। अब आप बोलोगे कि सर ये क्या होता है? जो इन तीनों चीज़ों से मिला के बना है उसको बोलते हैं करंट अकाउंट। किन तीन चीज़ों से? विजिबल्स, इनविजिबल और ट्रांसफर। इन तीनों चीज़ों से जो भी मिला के बना है उसको बोलते हैं हम लोग करंट अकाउंट। अब ये भी केस में क्या हो सकता है, ये बैलेंस्ड भी हो सकता है। जब एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट जो है वो almost equal with each other चल रहे हैं, ये भी जो है सरप्लस की सिचुएशन में भी हो सकता है। सरप्लस की सिचुएशन में कब होगा? ठीक है, सरप्लस की सिचुएशन में कब होगा? जब हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करते हैं लेकिन इंपोर्ट कम करते हैं। और ये जो है ये डेफिसिट की सिचुएशन में भी हो सकता है। डेफिसिट की सिचुएशन में कब होगा? जब क्या ज़्यादा है, जब इंपोर्ट ज़्यादा है और एक्सपोर्ट जो है वो कम है, उस केस में जो है हम अनफेवरेबल balance of payment में होते हैं। क्लियर ऑन दिस? और सिर्फ अगर इसको देखें हम लोग, अगर सिर्फ और सिर्फ जो है वो इसको देखा जाए तो इसको जो है बैलेंस ऑफ ट्रेड के नाम से बीओटी भी लिखते हैं। क्या लिखते हैं इसको? बैलेंस ऑफ ट्रेड भी लिखते हैं इसको। यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग पूछ सकते हैं। ठीक है, इंडिया के केस में आप पूछेंगे कि सर करंट अकाउंट जो है वो उसकी क्या सिचुएशन चल रही है। जैसा कि मैंने पिछली क्लासेस में बोला है, इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया फेब का मंथ पूरा रिवाइज करो, ये डायग्राम बनाओ, उसके बाद लिखना शुरू करो कि यहाँ पे ये देश है, विजिबल्स में हमारा ये सिचुएशन चल रही है, ये सिचुएशन चल रही है मान लो, ठीक है, सरप्लस में है या किसमें है, अनफेवरेबल में चल रहे हैं। सेकंड ये लिखो कि 10 साल में जो है या 5 साल में इसकी फिगर्स क्या है, ये इंक्रीज हुआ है डिक्रीज हुआ है। अब आपको मैं जो है इसके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। विजिबल्स के केस में ये है कि हम इंडिया जो है वो अनफेवरेबल में है, यानी कि विजिबल के केस में हम लोग डेफिसिट में चल रहे हैं, विजिबल के केस में हम लोग डेफिसिट में चल रहे हैं। लेकिन अगर सर्विसेज की बात करें, इनविजिबल्स की बात करें, तो इसमें हम लोग किस में हैं, हम लोग फेवर में चल रहे हैं। हम यानी कि सर्विसेज हम बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं। क्लियर ऑन दिस? और अगर हम ट्रांसफर्स की बात करें तो इसमें भी हमारा सरप्लस जो है वो चल रहा है। और ज़्यादा अच्छी बात जो है वो ये होती है कि इंडिया के केस में, किसके केस में, इंडिया के केस में ये दोनों चीज़ें जो है वो मिलके, कौन सी दोनों चीज़ें जो मैंने अभी हाईलाइट की हैं, ये दोनों चीज़ें मिलके जो है, जो इसमें अनफेवरेबल आता है उसको ये बैलेंस करने में कामयाब होती है। और इस तरीके से जो विजिबल जो है, जो अनबैलेंस क्रिएट करते हैं, या फिर इससे जो हमारा डेफिसिट है ये उसको क्या कर देता है, बैलेंस कर देता है। लेकिन स्टिल हमारा जो डेफिसिट है वो और ज़्यादा है। क्लियर ऑन दिस? तो इंडिया के अकाउंट में क्या चल रहा है, हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट चल रहा है। और ये समझ आ गया आपको करंट अकाउंट क्या होता है? क्लियर ऑन दिस? अभी अ, अगर मान लो बाई चांस क्वेश्चन हो कि what do you mean by current account deficit और उसमें ऑप्शंस दे रखे हो, ऑप्शंस कभी भी ऐसे नहीं देंगे visibles invisibles and transfers. Option हमेशा जो है इनकी किसी एग्जांपल के साथ दे देंगे। क्लियर ऑन दिस? तो उम्मीद करता हूँ कि आपको जो है ये इतना क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट अगला जो अकाउंट होता है उसको बोलते हैं कैपिटल। इसको डिस्कस करना हम लोग शुरू करते हैं। चलिए आइए जानते हैं। अब नेक्स्ट अकाउंट जो हम करने जा रहे हैं उसका नाम है कैपिटल अकाउंट। और कैपिटल अकाउंट में मेजर जो कंफ्यूजन होती है बच्चों को वो ये होती है कि सर इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं और इसका पता कैसे करें कि इसमें जो है वो ये चीज़ों को इंक्लूड जो है वो किया गया है। ठीक है, सबसे पहले एक चीज़ देखिए, यहाँ पे सिंपल एग्जांपल से आपको समझाता हूँ। ठीक है, मैंने क्या लिख दिया, कैपिटल। अब इसको जो है वो ध्यान से समझते हैं। ठीक है, कोई भी ऐसी चीज़ जो इन टर्म्स ऑफ इन्वेस्टमेंट हो, इन्वेस्टमेंट के तौर तरीके से, ठीक है, उस चीज़ को हम फॉरेन से मंगवाएँ या फॉरेन में अगर बाहर भेजते हैं तो वो किसमें आता है, कैपिटल में आता है। ठीक है, इसका मीनिंग जो है वो क्या होता है, निवेश। और इसमें जो है और क्या-क्या चीज़ें आएँगी इनको एक बार और डिस्कस हम कर लेते हैं। ठीक है, इसमें जो पहली चीज़ आती है इसमें आती है एफडीआई। क्या आती है, एफडीआई। सेकंड इसमें ये आता है एफपीआई। क्लियर ऑन दिस? क्या क्या हो गया, एफडीआई, एफपीआई। और इसमें आता है एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स। क्या आता है इसमें, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स। और इसमें क्या आता है, कोई भी ऐसी इन्वेस्टमेंट जो फॉरेन के किसी देश की गवर्नमेंट के द्वारा भी इवन की जा रही है, या फिर गवर्नमेंट के द्वारा कोई प्रोजेक्ट जो है वो लगाया जा रहा है, तो वो भी हम लोग किसमें काउंट करेंगे, वो इसमें काउंट करेंगे। अब सबसे पहले जो है वो ये समझते हैं कि सर एफडीआई जो है वो क्या होता है। एफडीआई की बेसिक फुल फॉर्म देखें तो ये होती है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट। ये वो पैसा है जो कोई भी इंडिविजुअल्स या कोई बिजनेस फर्म जो है, कोई ऑर्गेनाइजेशन है, वो इंडिया में, भारत में निवेश करती है। कई बुक्स में इसकी वैल्यू जो है वो दस परसेंट से ज़्यादा लिखी होती है कि अगर कोई भी चीज़ दस परसेंट से कम है वो एफ पी आई में आता है, और टेन परसेंट से ज़्यादा तो एफ डी आई में आता है, ठीक है। लेकिन इसकी जो बेस्ट डेफिनेशन है वो आप यही मान के चलिए, अगर जो है इन्वेस्टमेंट हो और उस इन्वेस्टमेंट से जो है लॉन्ग टर्म इंडिया को फ़ायदा हो और इंडिया की gdp में उसका कंट्रीब्यूशन जो है वो अच्छा खासा हो, तो उस केस में हम बोल सकते हैं कि ये एफडीआई है। एफडीआई के केस में तीसरी एडवांटेज ये होती है कि इससे अनएम्प्लॉयमेंट की जो प्रॉब्लम इंडिया में चल रही है वो कम होती हमें दिखाई देगी, ठीक है। एफडीआई से ये भी हमें फ़ायदा होगा कि gdp जो वैल्यूज़ हैं उसमें भी राइज जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि हमारी कंजम्पशन जो है वो इंक्रीज़ हो जाती है। और एफडीआई से पांचवा फ़ायदा ये होता है कि सरकार का जो कौन से पैसे हैं, रेवेन्यू है, उसमें भी इंक्रीज़ देखने को मिलता है। इसी वजह से मेजर गवर्नमेंट्स का ये रोल रहता है कि हम लोग एफडीआई को अट्रैक्ट करें, हम लोग उस पैसे को अट्रैक्ट करें जो इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में इंडिया में आना चाहता है। तो ये समझ हो गया आपको कि एफडीआई में क्या-क्या चीज़ें आती हैं। इसमें अगर कोई भी कंफ्यूजन है, कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Clear on this? FDI clear है? नेक्स्ट आ गया एफपीआई। अब एफपीआई क्या होता है? एफपीआई वो पैसा होता है जो फॉरेन की कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई इंडिविजुअल है, वो इंडिया के शेयर्स खरीदने शुरू कर दे या स्टॉक मार्केट, इन सब चीज़ों में अगर पैसा इन्वेस्ट करे तो उसको हम लोग एफपीआई में रख लेते हैं। एफपीआई जो है इसको किसी और नाम से भी जाना जाता है। इसको क्या बोला जाता है? हाँ, क्या बोला जाता है इसको? हॉट MONEY। अब आप पूछेंगे कि सर इसका रीज़न क्या है, इसको ऐसा क्यों बोला जा रहा है? इसको ऐसा इस वजह से बोला जा रहा है क्योंकि ये जो है ये बहुत ज़्यादा क्या होती है, वॉलेटाइल होती है, ये फ्लक्चुएशन इसमें चलती रहती है। जैसे कि मान लो इंडिया की जो स्टॉक एक्सचेंज है वो नीचे चल रही है, तो सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो जो इन्होंने एफपीआई के केस में कर रखी है, तो वो जो है वो बाहर निकाल के किसी और देश में इन्वेस्ट कर देंगे जहाँ पे इनको अच्छा रिटर्न मिल रहा है। तो इसी वजह से इसको हॉट MONEY के नाम से जो है वो जाना जाता है। Clear on this? और कई बुक्स में जो है इसकी क्लॉज दस प्रतिशत वाली भी जो है वो लिखी गई है, उसको भी आप लोग याद रखिए ताकि इन केस अगर कोई क्वेश्चन हो या कुछ पूछा जाए यूपीएससी के द्वारा तो उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। Clear on this?
ओके, सो ये आपको क्लियर है हॉट MONEY. और एक चीज़ और है कि गवर्नमेंट जितनी भी पॉलिसीज़ लेके आएगी, कि जितनी भी पॉलिसी सरकार के द्वारा चलाई जाएगी, उसमें हमेशा एफडीआई को अट्रैक्ट किया जाता है। एफडीआई ज़्यादा से ज़्यादा है, एफपीआई को अट्रैक्ट जो है वो नहीं किया जा सकता, क्योंकि नहीं किया जाता भी है, ठीक है। और इसका रीज़न मैंने आपको बता, बताया कि फ्लक्चुएशन है, और अगर एफपीआई मान लो हमारे देश में ज़्यादा है और इसमें फ्लक्चुएशन दिखाई दे रही है तो उसके निकलते समय भी देर नहीं लगती, ठीक है। आपको आगे चल के बताऊंगा कि साउथ ईस्ट एशियन क्राइसिस आए थे एक बार, साउथ ईस्ट एशिया में एक बार क्राइसिस आए थे 1997 के आसपास, उनकी केस स्टडी को भी हम लोग डिस्कस करेंगे। क्लियर ऑन दिस? अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि सर एफपीआई जो है वो क्या होती है, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। किसी एक चीज़ में अगर इन्वेस्टमेंट जो है वो की जाती है तो उसको जो है हम किस नाम से बोल देते हैं, हम बोल देते हैं कि उसको ये क्या, क्या है, एफपीआई। अब इसके आगे भी दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है एफआईआई यानी कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर। क्या होता है? FII, foreign institutional investor. Foreign institutional investor जो है वो कौन होते हैं? जैसे मान लो कुछ ग्लोबली कुछ फर्म्स होती हैं और उन फर्म्स ने जो है स्पेशल एक स्पेशलिस्ट रखे होते हैं जिनका कोई काम नहीं है, बस उनका ये काम है कि अलग अलग देशों की जो स्टॉक एक्सचेंज है उसको स्टडी करना, और जहाँ पे भी उनको लग रहा है कि यहाँ पे ग्रोथ के चांसेस है वो सारा पैसा जो है वो वहीं पे इन्वेस्ट कर देते हैं। और जैसे ही उनको पता लगता है कि अब ये स्टॉक एक्सचेंज जो है वो नीचे जाने वाली है तो वो पैसा जो है वो उतनी जल्दी निकाल भी लेते हैं और किसी और देश में जो है वो इन्वेस्ट करना शुरू कर देते हैं। तो उनको जो है वो एफ आई आई के नाम से बोला जाता है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जो मार्केट को जो है वो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट भी करते हैं। Clear on this? दूसरी चीज़ जो है वो होती है QFI। Okay, QFI क्या होता है? क्वालिफाइड, ठीक है, इन्वेस्टर्स। अब ये कौन से होते हैं? कुछ ऐसी कंट्रीज हैं जिसको FATF, FATF एक ऑर्गेनाइजेशन आपको पता होगा कि टेररिस्ट एक्टिविटीज़ के संदर्भ में जो है वो इसको बनाया गया है, और इसका जो मेजर मकसद है बनाने का वो सिंपल सा मकसद इसका यही है कि ऐसे नेशंस को पकड़ा जा सके जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को जो है वो फाइनेंस या फंडिंग वगैरह करते हैं। अब कुछ नेशंस को जो है वो इसने क्या लगा रखा है, ये ग्रे लिस्ट में होते हैं और एक ब्लैक लिस्ट में होते हैं। अब वो देश जो ग्रे लिस्ट में है और जो ब्लैक लिस्ट में है उनको जो है वो इस चीज़ के लिए मना किया जाता है कि आप इस देश में इन्वेस्ट नहीं कर सकते, ठीक है, आप इस देश में इन्वेस्ट नहीं कर सकते। अब उस केस में जो इन्वेस्टमेंट होती है उसको बोलते हैं QFI। मान लो मैं कोई ऐसा नेशन का व्यक्ति हूँ मान लो मैं अमेरिका में रहता हूँ, अब मैं ये चाह रहा हूँ कि इंडिया में मैं इन्वेस्ट करूँ, तो अब अमेरिका जो को जो है एफ ए टी एफ ने ये बोल रखा है कि ये टेररिस्ट एक्टिविटीज़ जो है वो नहीं करता। अब मुझे इस चीज़ की परमिशन है कि मैं इंडियन की जो स्टॉक एक्सचेंज की मार्केट है इसमें इन्वेस्ट कर सकता हूँ। तो उस तरीके से जो पैसा जो है वो बनाया जाए उसको बोलते हैं क्यू एफ आई। मान लो मैं जो हूँ नॉर्थ कोरिया से हूँ, ईरान, क्लियर ऑन दिस। अब एफ ए टी एफ के केस में इनका जो स्टांस है वो इतना अच्छा नहीं है। अब अगर इतना अच्छा नहीं है तो फिर इन्वेस्टमेंट नहीं की जा सकती, क्लियर ऑन दिस। अब उसी इन्वेस्टमेंट को रोकने के लिए जो है वो कौन से नेशंस क्वालिफाइड है इन्वेस्टमेंट करने के लिए, तो उनको लिखा गया है इसमें क्यू एफ आई में। यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। दूसरी चीज़ जो ध्यान देने वाली ये है कि इनके रूट्स क्या-क्या होते हैं, ठीक है। अब क्यू एफ आई और पी एफ एफ पी आई, ठीक है, एफ डी आई और एफ पी आई दोनों के जो रूट्स होते हैं वो बेसिकली दो बनाए जाते हैं। पहला जो होता है उसको बोलते हैं ऑटोमेटिक रूट। कौन सा रूट है ये? Automatic route. दूसरा जो है वो होता है गवर्नमेंट अप्रूव्ड। इस केस में ये होता है कि यदि मान लो कोई ऐसी, अ, कोई ऐसा सेक्टर है जिस पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये बोल रखा है कि आप जो है वो ऑटोमेटिक रूट के ज़रिए उस पर इन्वेस्टमेंट जो है वो कर सकते हो, आपको गवर्नमेंट की परमिशन लेने की आवश्यकता नहीं है, सरकार की कोई परमिशन नहीं लेनी, आप पैसा लाओ और उसमें चुपचाप इन्वेस्ट कर दो। तो उन चीज़ों को जो है वो ऑटोमेटिक रूट में रखा जाता है। इसमें रखा जाता है, ऑटोमेटिक रूट में रखा जाता है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे इंश्योरेंस सेक्टर है, इंश्योरेंस सेक्टर जो है उसको गवर्नमेंट अप्रूव्ड में रखा गया था। क्यों रखा गया था? क्योंकि इंश्योरेंस सेक्टर के ऊपर जो है वो लोगों की डिपेंडेंसी है। अगर कल को यही जो है वो फ्रॉड करके निकल जाए तो फिर उसके बाद गवर्नमेंट क्या कर लेगी। तो कुछ ऐसे सेक्टर जो लोगों से संबंधित है, जो लोगों के चीज़ों से संबंधित है, और अगर वो जो है वो फेल हो जाते हैं या उसमें कोई जो है मिसमैच होता है, तो उस केस में अगर ज़्यादा पब्लिक को नुकसान हो तो उसको गवर्नमेंट अप्रूव्ड, अ, उसमें रखा जाता है। Clear on this. अब आपको एक, अ, स्टोरी न्यूज़ बताता हूँ। न्यूज़ ये थी कि सन 2020 में चाइना ने जो है इंडिया में इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर दी थी। किस, किसके द्वारा? एफपीआई के द्वारा, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। इन्होंने काफ़ी कंपनीज के जो है, क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज उस समय नीचे आई थी 2020 में कोरोना चल रहा था, अब उस चीज़ के चलते जो है स्टॉक एक्सचेंज नीचे चल रही थी, शेयर सस्ते हो रखे हैं। अब चाइना ने इन्वेस्टमेंट करनी शुरू कर दी। न्यूज़ जो है वो ये आ गई कि चाइना जो है वो कंटिन्यूसली इन्वेस्टमेंट करता जा रहा है। अगले दिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये नोटिस जो है वो रिलीज़ किया कि कोई भी ऐसा नेशन जिनके साथ इंडिया की जो है वो बॉर्डर शेयर होती है, क्या बोला मैंने, कोई भी ऐसा नेशन जिसके साथ इंडिया की जो है वो ज़मीन शेयर होती है, तो उन देशों में से अगर कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उसको गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूवल लेना होगा और फिर वो कर सकता है। तो ये समझ आया, उसको किसमें किससे रख दिया, ऑटोमेटिक से अप्रूव द रूट में रख दिया था। अब आपका काम ये है कि मैंने बेसिक चीज़ें आपको बता दी हैं, आपने क्या चीज़ सर्च करनी है, आपने ये सर्च करना है कि सर ऑटोमेटिक रूट में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, कमेंट सेक्शन में बताइए। गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूवल लेके जिनमें इन्वेस्ट कर सकते हैं उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। इस पर यूपीएससी का क्वेश्चन बन सकता है, पीवाईक्यूज में ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं यूपीएससी के द्वारा। अगर मेंस में क्वेश्चन बनेगा तो वो एफडीआई और एफपीआई के केस में आएगा कि एफडीआई को इंक्रीज कैसे करें, इसके बेनिफिट्स क्या होते हैं, जो पुरानी एफडीआई आई है ये क्यों नहीं आ पाई, तो इसके क्या रीजंस हैं। एफपीआई पे भी क्वेश्चन बन सकता है कि इसमें फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा आ रही है, इंडिया में जो है वो एफपीआई ज़्यादा आती है, एफडीआई नहीं आती। हम लोग एफडीआई को वो करना चाह रहे हैं, अपनी तरफ खींचना चाह रहे हैं, लेकिन आने वाली चीज़ जो है वो एफपीआई है। इसका रीज़न क्या है, कैसे हम उस पर शिफ्ट मार सकते हैं, तो इन चीज़ों को उसमें पूछा जाएगा। प्रीलिम्स में क्यूएफआई और एफआईआई भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इतना जो है वो डिस्कशन क्लियर हो गया होगा। इसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो ये आ गया कि सर एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स जो है वो क्या होती है। जैसा कि मैंने आपको परसों का जो लेक्चर था हमारा, उसमें मैंने आप लोगों को जो है वो ये बताया था कि गवर्नमेंट को अगर मान लो पैसे की आवश्यकता है तो कैपिटल रिसिप्ट में जो है वो दो चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। कैपिटल रिसिप्ट में क्या क्या होता है, डेप्ट और नॉन डेप्ट। डेप्ट में जो हमने पैसा उठाना है, लोन उठाना है, वो इंटरनल और एक्सटर्नल हो सकता है। अगर हमने फॉरेन के किसी नेशन से लोन लिया तो वो किस में आ जाएगा, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग में आ जाएगा। वो बोरोइंग्स जो हमने किसी नेशन से ली हैं ताकि हम उस चीज़ को इंडिया में जो है वो इन्वेस्ट कर पाएँ, इसको बोलते हैं एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स। क्या बोलते हैं इसको, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? और उस बोरोइंग्स को इंडिया जो है वो यूज़ करेगा फॉर इन्वेस्टमेंट, ठीक है। अगर मिसमैच हो रहा है कोई, उन चीज़ों में इन्वेस्ट इसको कर दिया जाएगा, ठीक है। तो एनआरआई डिपॉजिट्स भी आते हैं इसमें। एनआरआईज का जो पैसा जो इंडिया के बैंकों में पड़ा तो वो भी कैपिटल में गिना जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको कैपिटल अकाउंट क्या होता है बीओपी के केस में, और पिछला अकाउंट जो करवाया था वो था कौन सा, करंट अकाउंट, तो वो क्या होता है उस केस में आपको जो है वो समझ आ गया होगा। अब आप पूछेंगे कि सर इस केस में भी वैसे ही होता है कि सरप्लस, डेफिसिट और बैलेंस। ऑब्वियसली हमारे देश में जो है वो कैपिटल अकाउंट में अगर मान लो न्यूज़ ये आ रही है कि इसमें डेफिसिट चल रहा है, उसको कैसे हम लोग जो है वो और अच्छा कर सकते हैं। क्लियर ऑन दिस? तो उन चीज़ों के बारे में आप लोग डिस्कस कर सकते हैं। क्लियर? अब balance of payment में इसके सिवाय कुछ नहीं करना। कल की जो हमारी क्लास होगी उसमें मैं बेसिकली आपको क्या करवाऊंगा, उसमें मेरे द्वारा आपको समझाया जाएगा कि कन्वर्टेबिलिटी जो है वो क्या होती है और कन्वर्टेबिलिटी जो है वो कितने टाइप्स की होती है, और इसके संबंधित जो एक कमेटी सेटअप की गई थी तो उसका नेम क्या था और उसकी जो रिकमेंडेशंस थी वो क्या थी, उन रिकमेंडेशंस को भी कल की क्लास में देख लेंगे। ठीक है, अब जो चीज़ें हमने पूरी क्लास में सीखी हैं कि बीओपी ये सब चीज़ें, उन चीज़ों को एक बार फॉर्मल वे में भी देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ें हैं और उनके क्या-क्या फ़ायदे नुकसान हैं। ठीक है, balance of payment होता क्या है, is a statement of every record transaction. कोई भी ऐसी रिकॉर्ड की ट्रांजैक्शन जो हमें, जो इंडिविजुअल बिजनेस जो है वो उनके बारे में नॉलेज देती है, one country with the rest of the world. एक नेशन का पूरी दुनिया से क्या व्यापार के संबंधित चीज़ें चल रही हैं, कितनी चीज़ें जो है वो बाहर भेज रहे हैं और कितनी चीज़ों को मंगवा रहे हैं, उन चीज़ों से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन होती है उसको balance of payment का नाम जो है वो दे दिया जाता है। Clear on this? अब इसमें जो है वो दो अकाउंट्स होते हैं, ये बता रखा है नीचे, और दो अकाउंट्स कौन-कौन से होते हैं, एक होता है कैपिटल और दूसरा होता है current. Clear on this? Next, next में ये बता रखा है कि balance of payment की इंपॉर्टेंस क्या है। अब एक चीज़ देखिए, balance of payment की इंपॉर्टेंस अगर नहीं समझ आ रही तो सिंपल सी एक डायग्राम कि gdp का फॉर्मूला क्या होता है, C plus I plus G plus X minus M. इन्हीं वैल्यू से तो हमें अंदाज़ा लगेगा कि हमारी gdp जो है वो कितनी इंक्रीज़ कर सकती है। अगर इंपोर्ट ज़्यादा एक्सपोर्ट ज़्यादा तो उस पर gdp पे क्या इम्पैक्ट आएगा। तो पहली इसकी एप्लीकेशन जो है वो क्या है, पहली ये है कि गवर्नमेंट जो है वो स्पेसिफिक इंडस्ट्री के बारे में जो है वो नॉलेज उसको आ जाती है और वो उस अकॉर्डिंगली ही अपनी जो आगे के प्लान्स हैं वो बना सकती है। तो ये इसका पहला फ़ायदा होता है। दूसरा फ़ायदा ये होता है कि ये गवर्नमेंट को असिस्ट करता है कि हमारी economy की कंडीशन क्या चल रही है, उस कंडीशन को अच्छे से जज करने के लिए ये जो है वो ज़्यादा बेनिफिशियल है। तीसरी चीज़ ये होती है, पब्लिक जो है एज एन अथॉरिटी वो कितना एक्सपेंसेस करती है, ये सब चीज़ों को भी इसमें जो है वो डिस्कस किया जा रहा है। ठीक है, तो balance of payment की जो सिग्निफिकेंस है ये आप लोगों को क्लियर जो है वो हो चुकी होगी। नेक्स्ट ये आ गया कि सर balance of payment में कंपोनेंट्स, balance of payment में जो इवन जो करंट अकाउंट है उसमें क्या-क्या कंपोनेंट्स आते हैं। पहला जो कंपोनेंट होता है उसको बोलते हैं विजिबल ट्रेड। विजिबल ट्रेड वो है जिसको हम फिजिकली टच कर सकते हैं, जो है वो सामान वगैरह एक जगह से दूसरी जगह एक्सपोर्ट इम्पोर्ट किया जा सकता है। तो इसमें ज़्यादातर क्या चीज़ें आती हैं, इसमें वस्तुएं जो आती हैं जिनको एक जगह से दूसरी जगह लाया जा सकता है। Payment made for the import of goods from other countries are shown on the negative side. जो पेमेंट हमें अदर नेशन से आई है उनको नेगेटिव साइड से रखा जाता है।
मान लो हमने जो है कोई चीज़ मंगवाई, हमने किसी चीज़ का इंपोर्ट किया, ठीक है, उस इंपोर्ट करने के बाद हमने जो उनको पेमेंट अदा की है वो किस साइड में रखा जाएगा, वो नेगेटिव में रखा जाएगा। तो यही लिखा गया है, ये आपको क्लियर हुआ। नेक्स्ट, ठीक है, उनको डेबिट आइटम्स के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन अगर एक्सपोर्ट वाली कोई चीज़ है तो उसको कहाँ पे रखा जाएगा, उसको ऑन द पॉजिटिव साइड में रखा जाता है और उसको पॉजिटिव आइटम के नाम से जो है वो बुलाते हैं। एक्सपोर्ट जो है वो उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं इनविजिबल्स के केस में। इनविजिबल्स के केस में कुछ नहीं है, बस सर्विसेज के बारे में बता रखा है। और फिर नेगेटिव पॉजिटिव जो है वो कैसे जज कर लोगे? अगर मान लो इंडिया का कोई व्यक्ति है, उसने बाहर कोई चीज़ काम किया, उसके बदले में उसको पैसा मिलेगा तो वो पॉजिटिव में रखा जाएगा। आपने जो है वो माइक्रोसॉफ्ट नाम की कंपनी से कुछ सर्विस ली है, अब उस सर्विस के बदले जो आपने पैसा पे किया है वो जो है वो नेगेटिव साइड में रखा जाएगा। इनविजिबल्स आपको क्लियर हो गया होगा कि सर इनविजिबल्स क्या होता है। अगली चीज़ जो है वो ये है कि ट्रांसफ़र पेमेंट्स जो है वो क्या होती है। कोई भी ऐसी पेमेंट जो कैसे दी गई है, जो गिफ्ट के तौर पे, डोनेशन के माध्यम से, पर्सनल रेमिटेंस जो मैंने आपको भाई वाली एग्जांपल दी थी कि उसने मुझे पैसा भेजा, ठीक है, फॉरेन में कोई हेल्प की, डोनेशन, ठीक है, और इन सब के द्वारा जो दी जाती हैं उनको ट्रांसफ़र पेमेंट बोला जाता है। अगर बाई चांस exam में कोई क्वेश्चन आ जाए और आपको ये क्लियर नहीं हो रहा कि सर ट्रांसफ़र पेमेंट में क्या चीज़ें आती थी, आप ये सोचो, तो उस केस में बस ये सिंपल सा आइडिया लगा लो कि वो जो पेमेंट है <coughs> वो वन साइडेड होनी चाहिए, यानी कि उसके बदले आपने कोई काम नहीं किया होना चाहिए कि कोई सामान बेचा नहीं है, कोई सर्विस की नहीं है, फिर भी वो आपको पैसा आया तो वो ट्रांसफ़र पेमेंट में रखा जाएगा। Clear on this? इसमें और क्या चीज़ें होती हैं, नेट फैक्टर इनकम भी को भी इसी में लिखा जाता है, वो भी इसी में आता है। Clear on this? अब नेक्स्ट रेमिटेंसेस जो होते हैं, जो फॉरेन से पैसा आएगा तो वो भी इसमें ही रखा जाएगा। नेक्स्ट आ गया कैपिटल अकाउंट। इसका क्या होता है, इसकी डेफिनेशन को भी एक बार अच्छे से रीड हम लोग कर सकते हैं। Capital account is a record of all transaction involve capital inflow and outflow that affect the country's international asset and liability. कोई भी ऐसी चीज़ जो इंटरनेशनली किसी भी कंट्री के एसेट और लाइबिलिटी को इफेक्ट करती है तो उसको जो है वो किस में रखा जाता है, उसको कैपिटल अकाउंट के केस में जो है वो रखा जाता है। इसमें रखा जाता है, कैपिटल अकाउंट में रखा जाता है। अब आगे चल के इसके ये भी जान लेते हैं कि सर इसके कंपोनेंट्स कौन कौन से हैं। पहला कंपोनेंट जो इसका है वो है एफडीआई। एफडीआई की एग्जांपल आपको दे दी थी, क्लियर ऑन दिस। अभी एक चीज़ आपने खुद और करनी है, आपने ये नंबर ऑफ स्कीम्स जाननी है कि कौन सी ऐसी स्कीम्स है जो एफडीआई को अट्रैक्ट करने के लिए जो है वो लाई गई है।
ठीक है, स्कीम्स के नाम बताओ जो एफडीआई को अट्रैक्ट करने के लिए लाई गई। पिछले सालों में कौन सी ऐसी कंपनी है जो एज एन एफडीआई इंडिया में आई और उसने इन्वेस्ट किया, इंडिया में इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं आ रही, एफडीआई क्यों नहीं आ रही। और आपने ये भी सर्च करना कि एसईजेड क्या होता है, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो है वो क्या होते हैं और क्यों बनाए गए थे, और क्या इसका एसईजेड यानी कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन का एफडीआई यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के ऊपर कोई इम्पैक्ट पड़ा, उस चीज़ को भी आप लोगों ने जो है वो स्टडी करना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट कंपोनेंट कौन सा होता है इसका, फॉरेन एफपीआई। और एफपीआई में पैसा जो है वो किस में लगाया जाएगा, वो स्टॉक्स में लगाया जाएगा, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ वगैरह में लगाया जाएगा, कॉर्पोरेट की कोई सिक्योरिटी है उसमें लगा दिया जाएगा, या अदर कोई भी चीज़ में लगाया जाएगा। ठीक है, एफपीआई भी आपको क्लियर हो गया, टेन परसेंट वाला रूल भी आपको पता है, आपको ये भी पता है कि एफआईआई क्या होता है, फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, और क्यूएफआई जो है वो, वो भी आपको पता है, क्वालिफाइड फॉरेन इन्वेस्टर। ठीक है, क्यूएफआई कौन सा है, इससे याद रखिए एफएटीएफ क्या होता है। एफएटीएफ के केस में जो इन्वेस्टमेंट आई है और उस इन्वेस्टमेंट से जो फ़ायदा हो रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आ गया एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स जो है वो क्या होती हैं उसके बारे में बताएं। एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग जो है वो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन है जिसमें क्या क्या चीज़ें इन्वॉल्व की जाती हैं, प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन और इंडिविजुअल्स जो है उनको इन्वॉल्व किया जाता है, और गवर्नमेंट जो है वो उसमें बोरिंग वगैरह करती है। ठीक है, और यही सब चीज़ें जो है वो इसमें आ जाती हैं। ठीक है, फॉरेन की तरफ से मान लो कोई डेप्ट लिया। नेक्स्ट आ गया फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है वो क्या होती है। नॉर्मल सी चीज़ है, जो भी चीज़ लॉन्ग टर्म एसेट है वो कैपिटल में आ जाएगा, जो आपको लगता है कि सर ये तो शॉर्ट टर्म है वो किस में आ जाएगा, करंट अकाउंट में आ जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आपको जो है ये पूरा क्लियर हो गया होगा। ठीक है, आज का लेक्चर जो है वो ईजी था, कोई मुश्किल नहीं है इसमें। कल वाले लेक्चर में हम क्या चीज़ों को देखेंगे, कन्वर्टेबिलिटी जो है वो क्या होती है। ठीक है, अगर इस लेक्चर में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है आपको तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे कि आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करें। प्लस इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा पाएँ। शुक्रिया।